आठ पृष्ठ उन्नीसवां श्लोक। आठ पृष्ठ उन्नीसवां श्लोक, पहला अध्याय। पांडव सेना की रण घोषणा के उस घोर रणनाद ने भूतलाकाश को गुंजाते हुए, कंपायमान करते हुए धृतराष्ट्र के पुत्रों के हृदयों को विदीर्ण कर डाला। उस भयंकर नाद से तेरे पुत्रों के हृदय भय से कांप गए। अब आरंभ में ही संजय धृतराष्ट्र से कह रहे हैं, अभी तो समर शंख का घोष उद्घोष हुआ है, वह रण बिगलों का नाद इतना भयंकर था, उस भयंकर रणनाद, उस घोष को तेरे पुत्र सुन करके ही भय से कांप गए। आश्चर्य नहीं है आज जब आकाश की बिजली गड़गड़ा रही होती है, बादल गरज रहे होते हैं, तो जो भीरू हैं, वृद्ध हैं, यहां तक देखा गया कि वह अपनी चारपाई से गिर जाते हैं भय के कारण। वृद्ध को जब यह परिवर्तन होते हैं, बिजली का कड़कड़ाना, बादल का गर्जना, वह भयंकर लगता है, उनको डर और भय लगता है। ऐसा ही डर और भय हे धृतराष्ट्र तेरे पुत्रों को उस घोर गर्जना से हुई। अब युद्ध डर से, भय से तो जीते जाते नहीं। श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के पास केवल चालीस सिख, केवल चालीस, मोहम्मडन सेना दो लाख।
विजय हासिल की, फतेह हासिल की। तब विश्व युद्ध में भी जब पोलैंड ने फ्रांस के ऊपर आक्रमण किया तो पोलैंड की बहुत सी छोटी सी सेना और फ्रांस की बहुत बड़ी सेना फ्रांस को हरा दिया। लुई ने अपने जनरल से पूछा, क्या कारण है पोलैंड की सेना बहुत छोटी सी, हमारा देश और हमारी शक्ति और सेना बल कहीं बड़ा, फिर पोलैंड ने हमें कैसे हरा दिया? तब लुई ने कहा अपने शब्दों में कि यह युद्ध देश का कितना बड़ा आकार है, कितने लोग हैं, सेना कितनी बड़ी है, इस मापदंड से नहीं जीता जाता। मन में उत्साह कितना है, शौर्य कितना है, उस बल पर यह युद्ध जीते जाते हैं। ग्यारह अक्षौणी सेना लिए हुए धृतराष्ट्र के पुत्र सात अक्षौणी सेना से कांप रहे हैं। संजय ने कहा, हे राजन, जब दोनों ओर से संग्राम के नाद गुंजाए जा चुके थे, केवल परस्पर लोहा लेने की देर थी। उस शस्त्र चलाने के समय में हनुमान के चित्र युक्त ध्वजा वाले अर्जुन ने तेरे पुत्रों को समर के लिए सजे हुए देखकर अपना धनुष उठाकर जितेंद्रिया श्री कृष्ण को यह वचन कहा, हे अविनाशी, मेरे रथ को चलाकर दोनों सेनाओं के मध्य में खड़ा कीजिए। अब रण घोषणा, युद्ध की घोषणा हो चुकी है, रणनाद गुंजाए जा चुके हैं।
अब यहां पर एक तो आया हनुमान के चित्रयुक्त ध्वजा वाले। तात्पर्य, प्रत्येक रथ पर कोई ना कोई ध्वजा होगी और कोई ना कोई विशेषण उस ध्वज के द्वारा दूर से पता चल जावे कि सम्मुख कौन है। आज खिलाड़ियों के उस जर्सी पर भी पीछे नंबर लिख दिया जाता है ताकि दूर से कमेंटेटर को पता रहे कि यह कौन सा खिलाड़ी है, इतनी दूर से शक्ल तो नहीं दिखाई देती। इसी प्रकार कौन किसके साथ युद्ध करना है वह ध्वज लगाया गया हर रथ के ऊपर। परंतु जो अर्जुन के ध्वज रथ पर जो ध्वज है उस पर हनुमान जी का चित्र अंकित है। हुआ ये, जब युद्ध आरंभ होना था, भगवान कृष्ण त्रैकालदर्शी हैं। भीष्म पितामह को हरा देना, द्रोणाचार्य को हरा देना, कृपाचार्य, अश्वत्थामा और कर्ण, उस पर विजय हासिल कर लेना किसी भी सैनिक के लिए असंभव है। तब भगवान कृष्ण अर्जुन को लेकर के पवन सुत हनुमान जी की शरण में गए। भगवान कृष्ण कौन है? आगे चल करके शस्त्रधारियों में रामचंद्र मैं हूं। जब श्री रामचंद्र जी महाराज के स्वरूप में विपदा आई तो हनुमान जी उनके सहायक हुए। उसी भाव से भगवान कृष्ण अर्जुन को लेकर के कि आप इस युद्ध में, यह भी धर्ममय युद्ध है, पांडवों का साथ दें, उनको सहायता दें, क्योंकि आज भी रामायण काल में से हनुमान जी इस धरती पर विद्यमान हैं। जहां श्री रामायण का पाठ होता है, जहां राम नाम गुंजाया जाता है, किसी ना किसी रूप में हनुमान जी वहां अवश्य पहुंच जाते हैं, जहां धर्म का कार्य होता है। ये वरदान है पवन सुत हनुमान जी को, आज भी वह विद्यमान है। जब हम पाठ करते हैं, किसी ना किसी रूप में वह अवश्य उस पाठ में, उस यज्ञ में अवश्यमेव सम्मिलित होते हैं। तो भगवान ने कहा यह भी यज्ञशाला है, यहां धर्म और अधर्म का युद्ध होने जा रहा है।
आप पांडवों के तरफ से इनका सहयोग करें। तब हनुमान जी ने कहा, मेरे को जो ये अवधि प्राप्त है और युद्ध करने के लिए नहीं है, मेरा जो कार्य है अब उस कार्य क्षेत्र से भिन्न है, परंतु भगवान आप आए हैं, आप जब जहां पर आप होंगे वहां पर किसी भी सेना का विजय हो जाना स्वाभाविक है। आप मुझे क्यों कह रहे हैं जब आप स्वयं इनके पक्ष में खड़े हैं? भगवान ने कहा, मैं अस्त्र शस्त्र नहीं उठाऊंगा, ये मैंने वचन दिया है। हे भगवान, जब आप अस्त्र शस्त्र नहीं उठाएंगे तो ये दास आपके सम्मुख कैसे अस्त्र शस्त्र उठा सकता है? आप आए हैं, मैं आपके साथ हूं, जहां पर आप होंगे वहीं पर मैं होऊंगा, मैं उस रथ पर सवार हो जाऊंगा। भगवान अति प्रसन्न, दोनों हाथ जोड़कर नमन किया और पवन सुत हनुमान जी को अर्जुन के रथ पर शोभायमान कर लिया। अपनी सर्व शक्तियों सहित पवन सुत हनुमान जी, उनकी विशेषता हम जानते हैं, वह अपनी इच्छा अनुसार अपने शरीर का आकार बड़ा अथवा छोटा कर सकते हैं। अपने शरीर को जितना वजन चाहें वह बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। हुआ भी, जब कर्ण आज के दृष्टि में वह अग्निवान मिसाइल, आज की भाषा में वह मिसाइल थे अग्निवान। जब वह अर्जुन के रथ को मारता, प्रहार करता, तो रथ कुछ सेंटीमीटर भी ना हिल पाता। वह अग्निवान वहां जाकर शांत हो जाता। क्यों? अग्नि पवन सुत हनुमान जी के लिए शांत बन जाती है। जब अग्निदेव पवन सुत हनुमान जी को उस ध्वज पर अवलोकन करते हैं, अपना स्वभाव त्याग देते हैं। जिस प्रकार पूंछ में अग्नि लगाई गई, अग्नि ने अपना स्वभाव त्याग दिया, वह उष्णता त्याग दी, इसी प्रकार प्रत्येक अग्निवान अर्जुन का रथ उससे सुरक्षित बना हुआ। फिर वह प्रहार इतना तीक्ष्ण तीव्र, जब अर्जुन वह बाण चलाता तो सम्मुख योद्धाओं के रथ कई कई कोस मील दूर चले जाते और वह अपना युद्ध सुचारू रूप से कर पाता। परंतु जब वह योद्धा अर्जुन के रथ पर प्रहार करते, वह एक अंश भी नहीं हिल पाता। क्यों? वह वज्र, वह वजन जो पवन सुत हनुमान जी उस पर विराजमान है, नहीं हिलने दे रहे। तो यहां पर हनुमान के चित्र युक्त ध्वजा वाले, जब परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज ने अपने पंच भौतिक धाम का त्याग किया, उसके पश्चात जब वहां के दिल्ली के कार्यकर्ताओं ने श्रीमद् भगवत गीता का पहला एडिशन छपवाया, तो उस गीता में आज भी वह विद्यमान है, अर्जुन के ध्वज पर ओम लिख दिया गया। तो वहां के जो संचालक हैं उनको पत्र लिखा, कृपया आप महाराज के ग्रंथ को पढ़िएगा, आपने अपनी बुद्धि के अनुसार अर्जुन के ध्वज पर ओम लिख दिया, जबकि महाराज ने लिखा हुआ है कि अर्जुन के ध्वज पर हनुमान जी स्वयं विराजमान थे, उनका चित्र वहां पर विद्यमान था, कृपया इस त्रुटि को दूर कीजिए। पत्र आया कि ये विद्वानों ने ऐसा कर दिया, और उसके बाद जब गीता छपी तो उस पर हनुमान जी के चित्र को ही उस ध्वजा पर अंकित किया गया। ये छोटी-छोटी बातें, परंतु इसके पीछे बहुत बड़े भाव हैं। जब इस प्रकार से मानव अपने हृदय में उस परमेश्वर को अंकित रखता है, उस परमेश्वर को अपने हृदय में स्थान दे देता है, तब बड़ी से बड़ी बाधा विघ्न भी वह उसको नहीं हिला पाते।
तब कहते हैं कि गीता का प्रत्येक बिंदु, मात्रा, अक्षर, इसका कोई अर्थ है जो हमें अपने जीवन में सिखाने के लिए और अपने जीवन को चलाने के लिए ये पर्याप्त है। परंतु वो जो इसकी शरण में आ जावेगा, जो इसको समझने का प्रयत्न करेगा, जो श्रीमद् भगवद गीता में है वह अपने जीवन में उतारना है। अर्जुन कोई कम शूरवीर नहीं है, परंतु फिर भी उसे सहायता लेनी हुई, शरण को ग्रहण करना हुआ। और मानव अपने बल पर कोई भी कार्य कदापि उसमें सफलता नहीं हो पाती जब तक वह परम पिता परमात्मा को अपने हृदय में स्थान देकर उनकी कृपा को, उनके आशीर्वाद को प्राप्त ना कर लेवे और उनके, उनको अपने साथ ना ले लेवे। प्रत्येक कार्य में सफलता कदम चूमती है। यही अर्जुन के साथ हुआ है। परंतु अब समर के वह बिगुल बज चुके हैं। अर्जुन भीष्म पितामह के समर शंख का वह ध्वनि अपने कानों से सुन चुके हैं। आश्चर्यचकित हैं कि भीष्म पिता पितामह तो सबके सबसे बड़े हैं, सबके लिए समान हैं। क्या भीष्म पितामह और द्रोणाचार्य जो बाल काल से मुझे, हम सबको धर्म क्या है, अधर्म क्या है, इसकी शिक्षा देते रहे हैं। धर्म की ओर चलना, अधर्म की ओर नहीं चलना, ये हमें ज्ञान देते रहे हैं। आज इस अवस्था में बड़ों का क्या दायित्व रहता है, अपने परिवारों में देख लीजिए। अगर भाइयों में लड़ाई झगड़ा होने लगे तो बड़े, बड़ा क्या करता है, उसको समझाता है, दोनों पक्षों को, दोनों भाइयों को समझाता है। अगर कोई ना समझे तो ऐसा नहीं कि बड़ा किसी एक पुत्र के पक्ष में हो जावे और दूसरे के विरुद्ध हो जावे, और उस पुत्र के पक्ष में जो अधर्म के मार्ग पर है, अन्याय के मार्ग पर है, उसे तो, उस बुजुर्ग को तो कुटस्थ हो जाना चाहिए। भाई अपना आप निभाड़ो, मैं तो अब कुछ नहीं कर सकता, अगर लड़ना है झगड़ना है तो आप अपना आप संभालो। परंतु अर्जुन यहां आश्चर्यचकित है, क्या गुरु भी इस प्रकार से एक पक्ष का साथ ले सकता है? क्या दादा परदादा एक पक्ष का साथ ले सकते हैं? यह आश्चर्य अर्जुन के हृदय में उत्पन्न हो आया है। फिर जब समर शंख वह ध्वनि सुनी, भयभीत भी है कि अपने इस आखिरी पड़ाव पर यह धर्म का त्याग करके अधर्म के मार्ग पर कैसे चल पड़े। आश्चर्यचकित है अर्जुन। जब, क्योंकि वह रण बिगुल जब बजाए गए, सब शंख का नाद, उसकी आवाज भिन्न भिन्न है। शंख जब भीष्म पितामह का, तो दोनों सेनाओं को पता चल गया कि हमारे सेनापति ने शंख बजाया है। लाखों की सेना है, शक्ल नहीं दिखाई देगी, दूर से नहीं पता चलेगा, वह नाद सुनाई देगा, तब पता चलेगा कि हमारे सेनापति ने इस युद्ध के आरंभ की सूचना हमें दे दी है कि हमें अब तैयार हो जाना चाहिए। ऐसे समय में, क्योंकि पहला घोष भीष्म पितामह का है कि हम तैयार हैं, युद्ध करो। पहला प्रहार अब पांडवों की तरफ से होगा, क्योंकि रण की घोषणा भीष्म पितामह ने कौरवों की तरफ से की है। युद्ध के कोई नियम थे। अब वह पहला शस्त्र नहीं चलाएंगे, शस्त्र अब पांडवों को चलाना होगा उसके उत्तर में। अब उत्तर में अर्जुन कह रहा है, मेरा रथ चलाकर दोनों सेनाओं के मध्य में खड़ा कीजिए। अब जब तक अर्जुन के तरफ से, पांडवों की तरफ से शस्त्र नहीं चलाया जाएगा, तब तक दूसरी तरफ से कोई भी अस्त्र शस्त्र का प्रयोग नहीं होगा। अब गुंजाया जा चुका है वह नाद। अर्जुन कह रहा है, हे अविनाशी, जिसका विनाश नहीं होने वाला, अविनाशी, मेरे रथ को चलाकर दोनों सेनाओं के मध्य में खड़ा कीजिए, जिससे लड़ने की इच्छा से शस्त्र अस्त्रों से सन्नद्ध होकर खड़े हुए इन सबको सुगमता से मैं देख सकूं और जान लूं कि इस युद्ध की तैयारी में किनके साथ मुझे युद्ध करना है। क्यों?
नीति न्यायहीन दुर्बुद्धि दुर्योधन का हित करने की इच्छा वाले जो यह योद्धा इस स्थान में इकट्ठे हुए हैं, उन युद्ध करने वालों को मैं भली भांति देखूं। परिवारों में क्या होता है, अगर लड़ाई झगड़ा हो जाता है, कौन किसका साथ दे रहा है, यहां से ही मानव अपना मित्र और शत्रु स्वयं निर्धारित कर लेता है कि वह मेरे विपरीत चल रहा है इसलिए मेरा शत्रु है। यहां तक कि जब माता पिता कोई बंटवारा करने लगते हैं, संपत्ति का बंटवारा करने लगते हैं, अगर मन में ये आ गया कि मेरे माता पिता दूसरे भाई का पक्ष ले रहे हैं, अब आपको कुछ भी मिल जावे आपको कम लगेगा। दुर्बुद्धि यह स्वाभाविक अपने परिवारों में है। अब जब अर्जुन देखेगा कि भीष्म पितामह, द्रोणाचार्य प्रमुख तो ये दो ही हैं, यह भी अधर्म का, अन्याय का साथ दे रहे हैं। प्रेम बद है, कौन नहीं प्रेम करता अपने स्वजनों को। जब वह अपना स्वजन अनुचित कार्य करता है, जहां रोष आता है वहां प्रेम के वश उसके हित के लिए करुणा भी उत्पन्न होती है कि तू ऐसा क्यों कर रहा है, ये तेरे नाश की ओर लेके जाने वाला है। रोष भी आएगा और करुणा भी उत्पन्न हो आएगी। एक ही समय ये दोनों भाव भीतर उत्पन्न हो जाए आएंगे। वही अर्जुन के साथ हो रहा है। नींद को जीतने वाले अर्जुन द्वारा ऐसा कहे जाने पर जितेंद्रिया, इंद्रियों पर अपनी विजय रखने वाले, जितेंद्रिया इंद्रियों पर विजय हासिल करने वाले श्री कृष्ण ने दोनों सेनाओं के बीच भीष्म, द्रोण और सब राजाओं के सामने उस उत्तम रथ को खड़ा करके कहा, हे कुंती पुत्र, इन एकत्रित खड़े कौरवों को तू देख। द्रोणाचार्य तो कौरव नहीं है, जिस प्रकार नदी नालों का जल जब गंगा में उसमें सम्मिलित हो जाता है तो सारा जल गंगा जल कहलाता है। अब द्रोणाचार्य कौरव ना होते हुए भी उस सेना में विद्यमान है। क्यों कहा कि अब इन्हें ब्राह्मण नहीं समझ लेना। वह युद्ध क्षेत्र में खड़े हैं, कौरव तेरे शत्रु बनकर खड़े हैं, इसलिए अपने कर्तव्य कर्म का त्याग मत कर देना। भीष्म, द्रोण और सब राजाओं के सामने उस रथ को खड़ा करके कहा, हे कुंती पुत्र, इन एकत्रित खड़े कौरवों को तू देख। जब कोई अन्याय का साथ देता है, सभी अन्याय ही करने वाले दिखाई देते हैं और कहे जाते हैं। वहां उन दोनों ही ओर की सेनाओं में हथियारों से सजकर उपस्थित बड़े बूढ़ों को, बड़े और बूढ़ों को, वृद्ध पितामहों को, आचार्यों को, मामों को, भाइयों को, पुत्रों को, पोतों को, अपने मित्रों को, ससुरों को, सहनैयों को अर्जुन ने देखा। कौरवों में कौन-कौन खड़े हैं? सारा परिवार, स्वजन समूह अपने सम्मुख अस्त्र शस्त्र हाथ में लिए हुए, बड़े बूढ़े भी कौरवों की तरफ से खड़े हैं, युद्ध करने के लिए सजकर खड़े हुए। उन सब बंधुओं को अवलोकन करके कोई भी शत्रु भाव से नहीं देखा, अपने बंधु अपने सम्मुख अवलोकन कर रहा है अर्जुन। दया भाव से व्याप्त वह कुंती पुत्र अर्जुन खेद करता हुआ श्री कृष्ण को यह वचन बोला, हे श्री कृष्ण, युद्ध करने की कामना से सम्मुख विद्यमान इस स्वजन समूह को अपना मानने वाला, स्वजन और स्वजन समूह सभी रिश्ते नाते सगे संबंधी को देखकर मेरे अंग शिथिल हो रहे हैं।
मेरा मुख सूखता चला जाता है, मेरी काया में कपकपी छा रही है और रोंगटे खड़े हो गए हैं। क्या कोई रोग लग गया अर्जुन को? क्या कोई बीमारी लग गई? मुख सूखता चला जा रहा है, काया में कपकपी छा रही है, कोई बुखार हो गया? नहीं। मन, मन दया भाव में अपने स्वजन, अपने गुरु, अपने पिता समान पूज्य जन, वह बड़े बूढ़े, अपने आचार्य, अपने रिश्ते नाते, वह सम्मुख खड़े देख करके क्या मैं इनके साथ युद्ध करूंगा? धिक्कार है मेरी शूरवीरता पर। अपने स्वजन समूह के ऊपर मैं वान वर्षा करूंगा। अर्जुन का कांपना, मुख सूखना अपने ऊपर ले आए। हमारे सम्मुख धन दौलत के लिए, घर बार महल माड़ियों के बंटवारे के लिए अगर अपना पिता सम्मुख खड़ा होवे, अपने पुत्र सम्मुख खड़े होवे, अपने पौत्रे सम्मुख खड़े होवे, अपना ससुर सम्मुख खड़ा होवे, हम तो आंख उठाकर देख भी नहीं सकते। उनके ऊपर कोई प्रहार कर देना और मुख से कुछ बोल देना, वहीं पर गर्क हो जावे। फिर अर्जुन तो धर्म को समझने वाला है। अगर अर्जुन का मुख सूख रहा है तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं। अगर वह कांप रहा है तो कोई आश्चर्य नहीं। स्वजन समूह को देख करके आप अपने ऊपर ले आए। अपने परिवार के पुत्र को, संतान को, पौत्र को थोड़ी सी चोट लग जावे तो हम किस प्रकार से व्याकुल हो जाते हैं। क्यों? अपना मानते हैं। अगर वह किसी कारणवश अस्पताल में दाखिल करवा दिया जावे तो उसके लिए कैसे व्याकुल होकर अस्पताल के चक्कर लगाते हैं।
अस्पताल में तो और भी बहुत से पेशेंट हैं और बहुत से रोगी हैं, क्या उनके लिए उतनी व्याकुलता होती है हमारे मन में? क्या उनके लिए उतनी अशांति होती है? कदापि नहीं, क्योंकि उन्हें हम अपना नहीं मानते। जितना हमारा प्रिय दुख में है, उससे कहीं अधिक दुख में, कष्ट में, रोगग्रस्त दूसरे पेशेंट भी हैं। उनको देखकर तो अपने भाव कोई भी नहीं बदलते, परंतु अपना, ये अपनापन, अपना प्रिय अगर रूठ भी जावे, रुष्ट भी होवे, पुत्र माता पिता का अनादर भी क्यों ना करने लगे, यहां तक कि पिता को कुवचन भी कहे, मां को कुवचन कहे, परंतु मां और पिता क्या अपनापन उस पुत्र के साथ कदापि समाप्त नहीं हो जाता। उसी पुत्र ने जिसने अपनी अवज्ञा की होवे, अगर उसको चोट पहुंच जावे तो मां रोने लगती है। क्यों? क्या मां को कोई कष्ट हुआ? नहीं, अपनापन। वही हालत अर्जुन की है यहां पर। जिनके तो चरण मैं धोता रहा, जिन बच्चों को अपनी गोद में वह उनको देखकर प्रसन्न होता रहा, आज वह युद्ध क्षेत्र में सम्मुख खड़े हैं, इनके मैं अपने वानों से कैसे बींद पाऊंगा? ये अपनापन और प्रेम अर्जुन के हृदय में अब इसकी शूरवीरता, उसका क्षत्रियापन, उसका शौर्य और उसका वह तेज सब कुछ मंद कर देवेगा। इसलिए अपने कार्य में मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। अर्जुन मन से हार रहा है, सम्मुख स्वजन से नहीं हार रहा, मन से हार रहा है। मेरे हाथ से गांडीव धनुष खिसकता जाता है, मेरी त्वचा भी जल रही है। क्या किसी ने कोई अग्नि लाके उसको त्वचा को जलाने लगा है? नहीं। भाव, साधना में भाव, अगर भाव है कि मेरे गुरुदेव मेरे सम्मुख हैं, मेरा इष्ट मेरे सम्मुख उपस्थित है, विराजमान है, तो वह जो ऊर्जा और शक्ति मिलती है वर्णातीत है ऐसे साधक की जो साधना और ध्यान की अवस्था है। अगर वह भीतर भाव ना होवे तो नीरसता रहेगी।
और बार बार घड़ी देखेगा कि मैं एक घंटे के लिए बैठा था, अभी एक घंटा पूरा नहीं हुआ। एकाग्रता नहीं बनेगी। अब वही जो एकाग्रता एक युद्ध में योद्धा की होनी चाहिए, अर्जुन उस एकाग्रता को खो रहा है। शारीरिक रूप से उसे कुछ भी, कोई अग्नि के सम्मुख स्पर्श नहीं है जो जिससे उसकी त्वचा जले, अग्नि के पास नहीं खड़ा। मन व्याकुलता ये किस प्रकार से प्रभाव डालती है, अर्जुन की अवस्था को बड़ी बारीकी से समझने का प्रयत्न कीजिए और अपने आप को देखिए, क्या हम भी अपने भावों, ये भाव ही तो है अर्जुन के कि मैं उनको वानों से बीनने जा रहा हूं, भावों के कारण जल रहा है। हम भी अपने भावों में, विचारों में इतना वह जंगल खड़ा कर लेते हैं, उसमें उलझ जाते हैं। वो ऐसा सोच रहा है, वो वैसा सोच रहा है, वो ऐसा करने वाला है, वो वैसा करने वाला है। अपने ही भावों में, ख्यालों में उलझ करके अपने जीवन को ही दोदक बना लेते हैं। किसी और ने नहीं बनाया, अपने भावों ने। अर्जुन के अपने भाव है यहां पर। मेरे हाथ से गांडीव धनुष खिसकता जाता है और मेरी त्वचा भी जल रही है, मेरे तन को आग सी लग रही है। विचार करना, मन के भाव किस प्रकार मानव को तंग करते हैं। मैं इतना शिथिल हो गया हूं कि खड़ा भी नहीं रह सकता हूं और मेरा मन तथा मस्तक चक्कर सा खा रहा है। हे सुख में शयन करने वाले अनंत कंद कृष्ण, इस समय सब निमित्त मैं तो उल्टे अशुभ सूचक देख रहा हूं। युद्ध में अपने जनों को मारकर, यहां पर अर्जुन को यह अवस्था भावों में वह विद्यमान होने से भगवान कह रहे हैं, सामने खड़े कौरवों को तू देख, तेरे शत्रु हैं। अर्जुन क्या देख रहा है? अपने स्वजन। दोनों में अंतर।
कौरवों ने अन्याय किया है। क्या अन्याय किया है? जिसका उनको दंड देना है और जिन्होंने उनका सहयोग किया था, वह क्रीड़ा स्थली जहां पर युधिष्ठिर अपना सारा राज्य जो शकुनी ने छल किया था पासों के साथ, पांडवों के साथ छल करके सारे का सारा साम्राज्य उन उसने हथिया लिया था। पहला तो जो हमारे शास्त्र कहते हैं, किसी की संपत्ति, किसी की महल माड़ियां, किसी की धरती पर छल से अपना कब्जा कर लेना, यह अधर्म है, यह पाप कर्म है। उस छल बल में जो भी साथ देगा वह उतने ही, उतना ही अपराधी होगा। वह द्रुत क्रीड़ा में भीष्म पितामह भी थे, द्रोणाचार्य भी थे, कर्ण भी था और दुर्योधन तो स्वयं शकुनी के साथ था ही। अब ये कह रहे हैं स्वजन को मारकर, जो पाप कर्म करता है वह पापी कहलाता है, वह स्वजन नहीं कहलाता। पहला तो ये अपराध है जो अर्जुन स्वजन समूह को देख रहा है और भगवान उनको कौरव कहकर पुकार रहे हैं। पहला तो जो हमारे शास्त्रों में है, किसी का धन छीन लेना, ये कौरव जो सम्मुख स्वजन जिसे अर्जुन कह रहा है, ये अपराध वह कर चुके हैं। सभी गुरुजन भी उनके साथ उसी महल में थे। फिर पराई स्त्री का हरण द्रौपदी का वह भी वह कर चुके हैं। कितने उनके ऊपर युद्ध करने के लिए, उनको मारने के लिए, धर्म क्या है, अधर्म क्या है, भगवान इसको ठीक ठीक जानते हैं। अर्जुन मोह माया के कारण नहीं जान रहा है। फिर किसी के प्राणों को हरने का प्रयत्न करना या प्राण हरना एक ही धारा है, वह भी कौरव दुर्योधन के साथी लाक्षागृह में कर चुके हैं। सभी पांडवों को अपनी मां समेत उस अग्निकांड में भस्म करने का प्रयत्न कर चुके हैं।
जिन्हें स्वजन समूह कह रहे हैं। अर्जुन, भगवान कर्म देखते हैं, अर्जुन शक्ल देख रहा है। ऐसे अनेक अपराध के कारण यह युद्ध का समय आ गया है। अन्याय करना और अन्याय सहना दोनों ही पाप कर्म है। युद्ध में अपने जनों को मारकर मैं कल्याण कुछ भी नहीं देखता हूं। अब यहां पर रामायण में आइएगा, जब ताड़का सम्मुख आ गई, गुरु विश्वामित्र जी ने कहा कि आप हे रघुनाथ धनुष बाण उठाओ, इस असुरी का हनन करो। रघुनाथ जी गुरुजनों से, हमारे शास्त्रों से, हमारी विद्या में यह हमें सिखाया गया, अस्त्र शस्त्र चलाने के समय में किसी वृद्ध के ऊपर अपना यह शस्त्र का इस्तेमाल आप नहीं करेंगे। और सम्मुख अर्जुन के वृद्ध सम्मुख खड़े हैं, रघुनाथ जी के सम्मुख। यही प्रश्न आ गया जब गुरु विश-, ऋषि विश्वामित्र ने कहा इस असुरी का हनन करो। गुरुदेव ये तो नारी है, नारी का वध तो पाप कर्म कहलाता है। हे रघुनाथ, जो दुराचारी, अत्याचारी, पाप कर्मी है वह पापी है, ना वह नर है वह नारी है। अपना धनुषबाण उठाओ और इस असुरी का हनन करो। क्या रघुनाथ जी ने उस नारी का वध नहीं किया? तब वह नारी के रूप में ही अत्याचारी आताई को ठिकाने लगाने के लिए, सभ्य साधुओं की रक्षा के लिए मैं ही इस धरती पर आया करता हूं। पुण्य क्या है, पाप क्या है, बहुत जटिल ये कर्म सिद्धांत है, बहुत जटिल है। भगवान आगे चल करके कहेंगे, हे अर्जुन, तो पुण्य और पाप के बखेड़े में ना पड़।
पुण्य क्या है, पाप कर्म क्या है, अपना कर्तव्य कर्म कर। समय उचित कर्तव्य का पालन ही मानव का कल्याण किया करता है। अर्जुन सब कुछ भूल गया पे इन्होंने हमारे साथ क्या क्या किया, और सभी गुरुजन वहां पर उपस्थित थे। जब द्रौपदी का अपमान किया गया, वस्त्र हरण किया गया, तब भीष्म पितामह भी वहां थे, द्रोणाचार्य भी वहां थे। बड़े हैं, उठ खड़े होते। अगर मुंह पर थप्पड़ मार के भी उसको उस राजपाट से बाहर कर देते तो कोई भी उनको गलत कहने वाला नहीं था, परंतु ना करना ही उनका पाप कर्म आज इस युद्ध क्षेत्र में ले आया। वह पाप कर्म ही अब उनके पतन का कारण बनेगा। मुझे इस संग्राम में कोई भी लाभ नहीं दिखाई देता। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। संसार में दुखों से दुखी होकर जिन लोगों ने गीता का श्रवण किया, अपना भावी जीवन कैसा होवे इस ज्ञान को उपार्जन किया, वह सब वैकुंठ में चले गए गीता का सहारा लेकर। महाराज ने तो आरंभ में ही महात्म और रीति में वर्णन किया है कि इससे कर्म बंध से मुक्ति हो जाती है और आत्मा का परम कल्याण होने में कोई भी संशय नहीं रह जाता। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। सर्वशक्ति माते
मते परमात्मने श्रीरामाय नमः।
सर्वशक्तिमते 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 परमात्मने श्रीरामाय नमः।